आशु जी हैं हमारे साथ लाइन पे दिल्ली से बात करते हैं। आशु जी नमस्कार। जी आपका स्वागत है आशु जी तहे दिल से इस्तकबाल। बताइए क्या समस्या है? हकीम साहब आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। जी।
हकीम साहब नमस्कार।
जी आदाब।
आ, बहुत दिनों से मैं आपका कार्यक्रम देख रहा हूँ। कई बार मैंने कोशिश करी फ़ोन लगाने के लिए कभी मेरा फ़ोन लगता ही नहीं था। आज मेरा सौभाग्य है कि इतने दिनों बाद आपसे मेरा फ़ोन लग गया और आपसे बात करने का मौका मिला।
जी स्वागत है आपका स्वागत है। जी बताएँ।
बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह।
हाँ हकीम साहब घर में खांसी बुखार बहुत वो है बच्चों में और मुझे भी। मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ कोई घरेलू इलाज हो।
ठीक है।
जी।
अच्छा देखिए जिन लोगों को भी अक्सर बेशतर खांसी नज़ला छींके बुखार बलगम ये रहता है वो लोग सर्द मिजाज के लोग होते हैं। हमारे गाँव में इसको कहते हैं खून की सर्दी। उनके खून में सर्दी होती है।
अच्छा। हम्म हम्म।
जितनी गर्मी होनी चाहिए इतनी गर्मी नहीं होती। तो अगर ये मुस्तकिल किसी को होता है तो उन्हें इलाज ऐसा लेना चाहिए जिससे उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति क्या हाँ
जी। रोग प्रतिरोधी क्षमता हमारे जो हिंदी के दर्शक हैं उनके लिए ये सही उचित शब्द है।
हाँ तो जब तक उनकी वो चीज़ नहीं बढ़ेगी जब तक ये मर्ज़ चलता रहेगा।
जी।
ये एक रिसर्च है कि हमारा मिजाज अगर सर्द है तो हमें उसको ठीक करना होगा, नहीं तो खून की सर्दी आपको यहाँ तक कि अगर हवा तब्दील हो जाएगी तो छींकने लगेंगे, खांसी हो जाएगी, बलगम हो जाएगा।
जी। जी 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 जी।
उसके लिए एक बहुत अच्छी दवा है। हमारे गाँव में तो आसानी से मिलती है, शहरों में भी मिलती है, वो सूखे रूप में मिलती है। देखिए एक दवा का नाम है जिसे हम आसान ज़बान में लिसोड़ा कहते हैं।
लिसोड़ा।
आप जानते होंगे एक फल है जो रीठे जैसा होता है और रीठा तो सभी जानते हैं।
जी जी। जी जी।
दोनों की शक्ल तकरीबन एक सी होती है।
जी जी।
तो लिसोड़ा या लिसोड़े के पत्ते, दोनों चीज़ों में से कोई भी मिले।
जी। जी।
लिसोड़ा शहरों में सूखा मिलता है, गाँव में सीज़न में ताज़ा भी मिलता है।
जी। हम्म हम्म।
तो शहर का बता देता हूँ कि सौ दो सौ ग्राम लिसोड़ा सूखा वाले और उसको पाउडर बना लें
जी।
और छान लें खूब बारीक सा और आधा चम्मच लिसोड़ा का पाउडर खा लीजिए।
जी।
जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है वो शक्कर भी मिला सकते हैं इसमें, वो खा सकते हैं।
जी।
या जितना लिसोड़े का पाउडर है उतना शहद अगर कहीं असली मिल जाए तो उससे दो गुना शहद उसमें मिक्स करके रख दीजिए। अब ये तीन साल के लिए महफूज हो गया।
अच्छा।
ये एक माजून बन गई, एक चाटन बन गई, एक पेस्ट बन गया, तीन साल तक ख़राब नहीं होता अगर असली शहद है।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो इसका आधे से एक चम्मच निहार मुँह लें, खाएं और चाय या गर्म पानी ऐसा हो जैसे चुस्की लेके पिए, इतना गर्म हो चुस्कियाँ लेकर पिए।
जी। जी जी जी।
ये मुतवातिर तीन चार महीने इस्तेमाल करने से ऐसे मरीज़ों को मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। वीरेंद्र जी नमस्कार।
हेलो सर नमस्ते जी सर।
हेलो।
नमस्ते सर।
जी नमस्ते, आपका स्वागत है वीरेंद्र जी। कहाँ से बोल रहे हैं sir?
Sir Morena Madhya Pradesh sir.
Morena Madhya Pradesh से बोल रहे हैं। हकीम साहब आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। जी बताइए क्या क्या समस्या है?
जी सर। सर समस्या है सर काफ़ी समय से शरीर में खुजली होती है सर।
खुजली होती है शरीर में?
जी सर फंगल इन्फेक्शन बता रहे हैं फंगल इन्फेक्शन है।
जी, फंगल इन्फेक्शन बताया जा रहा है।
ठीक है। अच्छा आपकी उम्र कितनी है?
सर ट्वेंटी एट।
ट्वेंटी एट। अच्छा देखिए अभी आप अगर चैनल देख रहे थे तो अभी मैं इसके बारे में बता रहा था और फिर बताया था एक तो आपका इलाका में जब मैं आगरा में रहता था तो बड़ा ख़तरनाक था वो इलाका।
जी अभी बात ही हो रही थी इस बारे में। हम्म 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 हम्म, हम्म।
उसी तरफ़ है ना मुरैना?
नहीं, मुरैना मध्य प्रदेश में है, भिंड मुरैना, ये आगरा इस तरफ़ Uttar Pradesh में है, तो ये मध्य प्रदेश में है।
अच्छा। हाँ।
जी।
अच्छा तो अभी आपके बारे में बात चल रही थी कि जिन लोगों को फंगल इन्फेक्शन हो, एलर्जी हो, स्किन एलर्जी, खुजली हो और बहुत सारे स्किन के इमराज के लिए अलसी आप लीजिए, दो ढाई सौ ग्राम ख़रीद लीजिए, सस्ती चीज़ है, बीस तीस रुपए की आ जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा।
जी। जी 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 जी।
हल्का सा भूनिए और उसको फिर पाउडर बना लीजिए। आजकल तो हर घर में ग्राइंडर है, बारीक पाउडर बना देते हैं, उसे रखिए आप एक डिब्बे में करके बंद करके, और सुबह आप निहार मुँह भी ले सकते हैं, खाने के बाद भी ले सकते हैं।
जी।
एक चम्मच भर के निकालें, तकरीबन चार पाँच ग्राम छः ग्राम, इसमें एक चुटकी सोडा खाने का डालें और ये आप खा लें, बुरा नहीं लगता, जायकेदार लगता है।
जी। हम्म हम्म जी।
जिनको शक्कर नहीं है शुगर भी मिला सकते हैं इसमें, और पानी पी लें, ठंडा या गर्म जैसा भी आप पसंद करें।
जी।
दिन बहुत ज़्यादा है तो दो खुराक लें दिन में, और कम है तो एक खुराक में ही अल्लाह आपको फ़ायदा दे सकता है।
जी।
ये बड़ा मुजर्रब है, आप इस्तेमाल करें। किसी के काले काले निशान हो जाते हैं, किसी के काले दाग हो जाते हैं, किसी के पैरों में काले काले दाने होकर वो निकल होते हैं।
जी जी। जी जी जी।
मैंने अपनी तजर्बे में देखा कि हर तरह का बेशतर मर्ज़ों में इस नुस्खे ने लोगों को फ़ायदा पहुंचाया अल्लाह के हुक्म से।
जी जी।
आप भी कोशिश करिए, बहुत मुजर्रब नुस्खा है। आपके आप अपने रब से खूब मदद भी मांगिए, अपनी वालदा ज़िंदा हैं तो उनसे दुआ करवाइए, वालिद हैं तो जो भी बुज़ुर्ग हैं उनको खुश करिए, अगर नाराज़ हैं तो उनको राज़ी करिए, इंशाअल्लाह आपका मर्ज़ ठीक होने लायक।
गुलाम नबी खान साहब आपका स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। आ, आ, हकीम साहब आपकी आवाज़ सुन पा रहे हैं, फरमाएँ।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। फरमाइए जनाब। गुलाम नबी साहब फरमाइए।
जी सर। सर जी जो है मेरे दोनों पैर में गांठ के नीचे नीचे जो है गांठ से नीचे
हम्म।
दर्द रहता है सालों से और सूजन रहता है।
यानी घुटनों से नीचे।
हाँ घुटनों से नीचे और नीचे जाकर जो एड़ी है एड़ी में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। सुबह जब सो के उठता हूँ तो ज़्यादा तकलीफ़ देता है।
हम्म। पिंडलियों में खिंचाव सा रहता है और जब सुबह को उठ के चलते हैं तो थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा चलेंगे फिर ठीक हो जाएँगे।
हाँ। जी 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 और पैर में थोड़ा सा सूजन आ जाती है। बहुत थोड़ा मतलब बहुत ज़्यादा नहीं।
ठीक है। उम्र कितनी है आपकी?
मेरी उम्र अभी तिरालीस साल है।
ठीक है देखिए ये उम्र है जहाँ हमें पहला पड़ाव बीमारी से लड़ हाँ हाँ लड़ने का ज़रूरत पड़ जाती है।
टर्निंग पॉइंट है ये। जी जी।
और अगर मशक्क़त करते हैं कुछ दिन के लिए रोक दें। और सुरंजान शीरी अलसी कलौंजी और सुरंजान शीरी अजगन नागोरी अलसी और कलौंजी चार चीज़ें खूब बारीक पाउडर बनाएँ हम वज़न लेकर।
जी। जी जी।
और एक ग्राम सुबह एक ग्राम शाम। पानी इसे जूस से दूध से जैसा आपका मौका हो सब चीज़ों से फ़ायदा करती है दवा।
जी जी जी। हम्म हम्म जी।
और वज़न नहीं उठाएँ और वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें।
जी।
और एहतियात करें कि मशक्क़त कुछ कम करें जब तक आप ज़ेर इलाज हैं।
जी जी।
और तकरीबन दो माह ये नुस्खा लें। मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि आपको फ़ायदा मुमकिन है।
सुलेमान साहब नमस्कार आदाब बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम आप मेरे हमनाम हैं माशाअल्लाह।
जी जी अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब बहुत बहुत खुशी की बात है आपसे बात हो रही है आज।
वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम।
जी फरमाएँ सर क्या प्रॉब्लम है?
हकीम साहब जी मेरे कमर दर्द में काफ़ी अरसे से परेशानी थी। मैंने बात की थी आपके उधर तो काफ़ी आराम है अभी। साठ से पैंसठ परसेंट तो आराम है। कमर दर्द से लेके मतलब घुटनों तक और पैरों तक काफ़ी तकलीफ़ रहती थी।
जी। जी जी।
तो अभी तो मैंने दो दो महीने दवा खाई है, मुझे सत्तर पैंसठ परसेंट आराम है। तो अभी आगे क्या मामूल रहना है और बहुत सारी चीज़ों से उन्होंने रोका था तो क्या वो मैं शुरू कर सकता हूँ दोबारा से?
जी। मतलब क्या क्या चीज़ों से रोका था जिनको जिनको आपने छोड़ा?
जी, मेहनत करने से रोका था और क्या बैठे रहने से एक ही जगह पर बहुत सारी चीज़ों से ऐसे।
जी। हम्म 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 हम्म।
आपकी उम्र कितनी है?
जी, मेरी उम्र छत्तीस साल है।
ठीक है।
जी।
बहुत कम उम्र में, और बहुत कम उम्र भी नहीं है, उम्र का एक हिस्सा तो हम जी चुके होते हैं जब पैंतीस साल के, छत्तीस साल के होते हैं, क्योंकि उम्र का एवरेज हमारा बहुत कम हो गया, साठ से पैंसठ है एवरेज उम्र हमारे हिंदुस्तान की, तो आधी ज़िंदगी हम जी चुके होते हैं।
जी लिया। जी जी। जी।
बहरहाल अल्लाह आपको हमेशा सेहतमंद रखे और आपको माशाअल्लाह फ़ायदा हो रहा है, तीस पैंतीस परसेंट हर महीने हो रहा है, तो दो महीने में आपको सत्तर फ़ीसद अल्लाह ने फ़ायदा दिया।
जी।
और कुछ दिन और रुक जाइए, मशक्क़त मतलब वज़न मत उठाइए, और अभी आपको अल्लाह तेज़ी से फ़ायदा दे रहा है, शायद एक माह और लगे या कमो बेश, उसमें आपका ठीक होना मुमकिन है। अभी थोड़ी एहतियात कर लें तो बेहतर है। हिफ्ज़ मा तक़द्दुम मतलब हिफाजती तौर पर आप इसको करें तो बहुत अच्छा है, वरना आपको अल्लाह मदद कर रहा है, बहुत तेज़ी से फ़ायदा हो रहा है।
जी।
महीना या कम ज़्यादा आप दवा खाएंगे ठीक हो जाए, फिर आप पहले जैसा काम कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा वज़न नहीं उठाना कुछ दिन तक।
जी।
और अक्सर हम वज़न उठाने में या कोई बच्चे लोग होते हैं एक्सरसाइज करने के लिए अपने इस्तिताअत से ज़्यादा वज़न उठा देते हैं, अपने वजूद से ज़्यादा, उससे कमर में तकलीफ़ आ जाती है या कहीं भी कुछ झटका लग जाए, और आप उसे नुस्खे को लेते रहिए, इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी। जी जी। आशु जी हैं हमारे साथ लाइन पे, दिल्ली से बात करते हैं। आशु जी नमस्कार। जी आपका स्वागत है आशु जी, तहे दिल से इस्तकबाल। बताइए क्या समस्या है, हकीम साहब आपकी आवाज सुन रहे हैं। जी
हकीम साहब नमस्कार।
जी आदाब,
आ, बहुत दिनों से मैं आपका कार्यक्रम देख रहा हूँ, कई बार मैंने कोशिश करी फ़ोन लगाने के लिए, कभी मेरा फ़ोन लगता ही नहीं था। आज मेरा सौभाग्य है कि इतने दिन बाद आपसे मेरा फ़ोन लग गया और आपसे बात करने का मौका मिला।
जी स्वागत है आपका, स्वागत है जी, बताएं।
बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
हाँ हकीम साहब, घर में खांसी, बुखार बहुत वो है बच्चों में और मुझे भी। मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ, कोई घरेलू इलाज हो।
ठीक है।
जी।
अच्छा देखिए, जिन लोगों को भी अक्सर बेशतर खांसी, नज़ला, छींके, बुखार, बलगम ये रहता है, वो लोग सर्द मिजाज के लोग होते हैं। हमारे गाँव में इसको कहते हैं खून की सर्दी, उनके खून में सर्दी होती है, जितनी गर्मी होनी चाहिए इतनी गर्मी नहीं होती।
अच्छा। हम्म
तो अगर ये मुस्तकिल किसी को होता है तो उन्हें इलाज ऐसा लेना चाहिए जिससे उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति, क्या हाँ
जी। रोग प्रतिरोधी क्षमता, हमारे जो हिंदी के दर्शक हैं उनके लिए ये सही उचित शब्द है।
हाँ, तो जब तक उनकी वो चीज़ नहीं बढ़ेगी जब तक ये मर्ज़ चलता रहेगा।
जी।
ये एक रिसर्च है कि हमारा मिजाज अगर सर्द है तो हमें उसको ठीक करना होगा, नहीं तो खून की सर्दी आपको यहाँ तक कि अगर हवा तब्दील हो जाएगी तो छींकने लगेंगे, खांसी हो जाएगी, बलगम हो जाएगा।
जी। जी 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 जी।
उसके लिए एक बहुत अच्छी दवा है। हमारे गाँव में तो आसानी से मिलती है, शहरों में भी मिलती है, वो सूखे रूप में मिलती है। देखिए एक दवा का नाम है जिसे हम आसान ज़बान में लिसोड़ा कहते हैं।
लिसोड़ा।
आप जानते होंगे एक फल है जो रीठे जैसा होता है और रीठा तो सभी जानते हैं।
जी जी। जी जी।
दोनों की शक्ल तकरीबन एक सी होती है।
जी जी।
तो लिसोड़ा या लिसोड़े के पत्ते, दोनों चीज़ों में से कोई भी मिले।
जी। जी।
लिसोड़ा शहरों में सूखा मिलता है, गाँव में सीज़न में ताज़ा भी मिलता है।
जी। हम्म हम्म।
तो शहर का बता देता हूँ कि सौ दो सौ ग्राम लिसोड़ा सूखा वाले और उसको पाउडर बना लें
जी।
और छान लें खूब बारीक सा और आधा चम्मच लिसोड़ा का पाउडर खा लीजिए।
जी।
जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है वो शक्कर भी मिला सकते हैं इसमें, वो खा सकते हैं।
जी।
या जितना लिसोड़े का पाउडर है उतना शहद अगर कहीं असली मिल जाए तो उससे दो गुना शहद उसमें मिक्स करके रख दीजिए। अब ये तीन साल के लिए महफूज हो गया, ये एक माजून बन गई, एक चाटन बन गई, एक पेस्ट बन गया, तीन साल तक ख़राब नहीं होता अगर असली शहद है।
अच्छा। जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो इसका आधे से एक चम्मच निहार मुँह लें, खाएं और चाय या गर्म पानी ऐसा हो जैसे चुस्की लेके पिए, इतना गर्म हो चुस्कियाँ लेकर पिए।
जी। जी जी जी।
ये मुतवातिर तीन चार महीने इस्तेमाल करने से ऐसे मरीज़ों को मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। गुलाम नबी खान साहब आपका स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। आ, आ, हकीम साहब आपकी आवाज सुन पा रहे हैं, फरमाएं।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। फरमाइए जनाब गुलाम नबी साहब, फरमाइए।
जी सर। सर जी जो है मेरे दोनों पैर में गांठ के नीचे नीचे जो है गांठ से नीचे
हम्म,
दर्द रहता है सालों से और सूजन रहता है।
यानी घुटनों से नीचे।
हाँ घुटनों से नीचे और नीचे जाकर जो एड़ी है एड़ी में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। सुबह जब सो के उठता हूँ तो ज़्यादा तकलीफ़ देता है।
हम्म, पिंडलियों में खिंचाव सा रहता है और जब सुबह को उठ के चलते हैं तो थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा चलेंगे फिर ठीक हो जाएंगे।
हाँ। जी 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 और पैर में थोड़ा सा सूजन आ जाती है। बहुत थोड़ा मतलब बहुत ज़्यादा नहीं।
ठीक है। उम्र कितनी है आपकी?
मेरी उम्र अभी तिरालीस साल है।
ठीक है, देखिए ये उम्र है जहाँ हमें पहला पड़ाव बीमारी से लड़, हाँ हाँ लड़ने का ज़रूरत पड़ जाती है।
टर्निंग पॉइंट है ये। जी जी।
और अगर मशक्क़त करते हैं कुछ दिन के लिए रोक दें और सुरंजान शीरी, अलसी कलौंजी और सुरंजान शीरी अजगन नागोरी, अलसी और कलौंजी, चार चीज़ें खूब बारीक पाउडर बनाएँ, हम वज़न लेकर।
जी। जी, जी।
और एक ग्राम सुबह, एक ग्राम शाम। पानी इसे जूस से, दूध से, जैसा आपका मौका हो, सब चीज़ों से फ़ायदा करती है दवा।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ। जी।
और वज़न नहीं उठाएँ और वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें।
जी।
और एहतियात करें कि मशक्क़त कुछ कम करें जब तक आप ज़ेर इलाज हैं।
जी, जी।
और तकरीबन दो माह ये नुस्खा लें। मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि आपको फ़ायदा मुमकिन है।